स्टूडेंट्स, अध्याय एक में आगे बढ़ते हुए आज हम इसका उदाहरण पाँच हल करना सीखेंगे। तो यहाँ से नए तरीके के सवाल शुरू हो रहे हैं, तो इनको करने से पहले कुछ चीज़ें जान लो। जैसे अपरिमेय संख्याएं जितनी भी करणी वाली संख्याएं हैं उन सभी को कहते हैं। जैसे करणी तीन तो है ही एक अपरिमेय संख्या, और इसके अलावा करणी पांच एक अपरिमेय संख्या है जिनके वर्गमूल नहीं निकल पाते हैं, है ना। जैसे आप कहोगे कि सर करणी चार एक अपरिमेय संख्या है, तो आंसर है नहीं, अपरिमेय संख्या नहीं है। फिर तुम पूछोगे सर करणी तो लगी है, तो करणी लगी है लेकिन चार का वर्गमूल दो बाहर आ सकता है और दो के बटे हम एक अपने मन से लिख सकते हैं, तो ये अंश बटे हर के रूप में हो गई, तो ये तो परिमेय संख्या बन गई ना, ये तो क्या बन गई, परिमेय संख्या। तो और बाकी ये जो संख्याएं हैं वो अपरिमेय हैं, उन्हें हम बटे के रूप में नहीं लिख सकते। जैसे अगर आपके सामने लिखा है करणी सात, तो वो भी क्या है, इसका वर्गमूल नहीं बाहर निकलता है, तो ये तीनों अपरिमेय संख्या की कैटेगरी में आएंगी। क्या कहलाएंगी, अपरिमेय संख्याएं। अब और थोड़ा डिटेल में समझो। अगर आपके सामने कोई अपरिमेय संख्या लिखी है, ठीक है, लेकिन उसमें किसी परिमेय संख्या जैसे चार का गुणा है। अब चार परिमेय क्यों है, क्योंकि चार के बटे हम एक लिख सकते हैं, ये हम शुरुआत में पढ़ चुके हैं। तो अगर हम किसी अपरिमेय संख्या में किसी परिमेय संख्या का गुणा कर दें तो क्या वो संख्या परिमेय हो जाएगी, क्योंकि उसमें परिमेय का गुणा हुआ है? तो आंसर है नहीं। किसी अपरिमेय संख्या में, ये कौन सी है, अपरिमेय संख्या, और ये कौन सी है, परिमेय संख्या। किसी अपरिमेय संख्या में किसी परिमेय संख्या का गुणा करने से वो पूरी अपरिमेय ही बन जाती है। समझ पा रहे हो ना। जैसे आपके सामने कोई अपरिमेय संख्या है करणी पांच मान लीजिए, और इसमें हमने छह का गुणा कर दिया, तो छह एक परिमेय संख्या है, लेकिन इसके साथ में गुणा होने से पूरी संख्या अब हो जाएगी अपरिमेय संख्या। समझ गए कि नहीं। अब ये तो हो गया गुणा का हिसाब किताब की, चलो ठीक है, परिमेय संख्याओं का गुणा अगर अपरिमेय में करते हैं तो वो खुद अपरिमेय हो जाती है। लेकिन अगर कोई अपरिमेय संख्या आपके सामने है जैसे पांच, और उसमें कोई परिमेय संख्या इस बार गुणा ना करके जोड़ दें तो क्या होगा, तो इसका भी क्या होगा, जो पहले हुआ है। अपरिमेय संख्या में चाहे आप किसी भी संख्या का गुणा कर दें, चाहे कोई भी संख्या उसमें जोड़ दें, वो सब मिला के क्या बन जाती है, अपरिमेय ही बन जाती है। क्या बनती है? अपरिमेय ही बनती है। अब इन्हीं सब चीजों को सिद्ध करना इन उदाहरणों में दिया गया है। जैसे आप सभी जानते हैं कि करणी तीन वर्गमूल इसका बाहर नहीं आ रहा है, तो ये एक अपरिमेय संख्या है, ये आप सभी जानते हैं, लेकिन ये सिद्ध करके दिखाना पड़ता है कि ये अपरिमेय संख्या है। अब ये सिद्ध दिखाने के लिए हम एक मेथड यूज करते हैं, हम एक विधि उपयोग में लाते हैं, वो विधि है विरोधोक्ति विधि। अब वो कैसे होगा, एक लंबी प्रोसेस चलती है, लेकिन बेहद ही आसान है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक-एक चीज अच्छे से समझ में आएगी। उदाहरण पांच से ही स्टार्ट करते हैं। ये क्वेश्चन आपकी बुक में दिया गया है कि करणी तीन एक अपरिमेय संख्या है, लेकिन जब पेपर में आएगा तो इस तरीके से आएगा, सिद्ध कीजिए कि करणी तीन एक अपरिमेय संख्या है। ये सिद्ध करना होता है। तो चलो फिर सिद्ध करते हैं। तो मैंने आपको बताया है किस विधि से करते हैं, क्या आपको ध्यान है? अभी बताया मैंने, विरोधोक्ति विधि। कौन सी विधि? विरोधोक्ति विधि। तो चलिए सॉल्व करते हैं इसका। सबसे पहले हम हेडिंग डालेंगे विरोधोक्ति विधि से। अब आपने ये विधि ना कभी सुनी है ना देखा है, तो आपके दिमाग में सवाल आ गए होंगे कि ये क्या है। देखो मैं बताता हूं। विरोधोक्ति विधि का मतलब होता है किसी भी चीज का विरोध करके सिद्ध करना। अगर हमने किसी चीज का विरोध किया लेकिन वो सॉल्यूशन में विरोध अलग दिख रहा है और ये उसमें विरोध का उल्टा ही सिद्ध हो रहा है, तो हम मानेंगे कि हमने विरोध जो किया था वो गलत था। अर्थात ये जो संख्या है वो वैसी ही है, हमें विरोध नहीं करना चाहिए था। अभी आएगा समझ में धीरे धीरे। पहले क्या करना है, विरोधोक्ति विधि में हमें दिए हुए का उल्टा मानना पड़ता है। जो भी हमें दिया रहता है ना, हम इसका उल्टा मानेंगे। तो हमें क्या दिया गया है, करणी तीन एक अपरिमेय संख्या है, ये हमें दिया है, तो हम इसका उल्टा मानेंगे कि करणी तीन मान लेते हैं कि एक परिमेय संख्या भली है नहीं, लेकिन वो लेकिन मानना पड़ेगा क्योंकि ये विधि ही उल्टी है। विरोधोक्ति विधि मतलब हम विरोध करेंगे, जो सवाल दिया गया है उसका ही विरोध करेंगे। तो हम लिखेंगे, हम यहां पे लिखेंगे कि माना करणी तीन एक परिमेय संख्या है। इस तरीके से हम उसे मान लेंगे कि माना करणी तीन एक परिमेय संख्या है, जबकि दिया गया है वो अपरिमेय है। तो अपरिमेय तो है, ये तो दुनिया को पता है, लेकिन प्रूव करके दिखाने के लिए हम उसको उल्टा मान लेंगे कि माना करणी तीन एक परिमेय संख्या है।
अब परिमेय संख्या है, इसका मतलब कि ये जो संख्या है ये p बटे q के बराबर हम लिख सकते हैं, यानी जो करणी तीन है इसके बराबर में हम लिख सकते हैं p बटे q, क्योंकि p बटे q एक परिमेय संख्या है। तो जब ये भी परिमेय संख्या है तो परिमेय के बराबर परिमेय हम लिख सकते हैं। अब यहां पे p और q के बारे में जानकारी देना है, तो p और q दोनों ही सह अभाज्य पूर्णांक हैं, मतलब इनका एक एक ही गुणनखंड है, इसके अलावा दूसरा गुणनखंड नहीं है, ये खुद ही एक गुणनखंड होंगे, ये खुद ही एक गुणनखंड होंगे, तो सह अभाज्य पूर्णांक हैं। तो इस तरीके से लिखना है कि जहां p और q सह अभाज्य पूर्णांक हैं और q बराबर नहीं है जीरो, इसका मतलब समझ लो पहले। हमारे पास कोई भी परिमेय संख्या रहती है, बहुत ध्यान से समझना, एक सवाल समझ में आ गया तो पूरों का लॉजिक पता चल जाएगा जितने भी आगे सवाल हैं। जो परिमेय संख्या होती है वो p बटे q के रूप में लिखी जाती है। P बटे q मतलब अंश और हर के रूप में, जैसे तीन बटे पांच, जैसे दो बटे सात, ये परिमेय संख्याओं के कुछ उदाहरण हैं। ये देखो, ये परिमेय संख्या है। तो यहां P और Q सह अभाज्य पूर्णांक है। पहले ये वाली लाइन समझो कि P और Q क्या है, सह अभाज्य पूर्णांक है। इसका मतलब ये होता है कि तीन का एक ही गुणनखंड होगा तीन, और पांच का भी एक ही गुणनखंड होगा पांच। सह अभाज्य पूर्णांक ऐसे पूर्णांक होते हैं जिनका HCF एक आता हो। अगर इन दोनों तीन और पांच का HCF निकालोगे तो इनमें कोई कॉमन नहीं आएगा, तो हम गुणा एक और गुणा एक कर सकते हैं, जैसा कि मैंने आपको पिछले सवालों में समझाया। यानी कि ऐसे पूर्णांक, ऐसी संख्याएं जिनका HCF हाईएस्ट कॉमन फैक्टर महत्तम समापवर्तक एक होता है, उन्हें सह अभाज्य पूर्णांक कहते हैं। मतलब तीन का कोई गुणनखंड नहीं होगा तीन के अलावा, सीधा सा समझो। सह अभाज्य पूर्णांक का मतलब क्या होगा, ऐसे पूर्णांक कि उनका संख्या स्वयं के अलावा कोई दूसरा गुणनखंड नहीं हो सकता है, कोई दूसरी संख्या नहीं हो सकती, सिर्फ एक हो सकता है। तो एक को इग्नोर करो थोड़ी देर के लिए, नहीं तो समझ में नहीं आएगा। तो क्या है, सह अभाज्य पूर्णांक ऐसे पूर्णांक होते हैं जिनका खुद के अलावा कोई दूसरा और दूसरी संख्या गुणनखंड नहीं हो सकती। जैसे पांच है तो पांच का गुणनखंड पांच ही होता है, इसका कोई दूसरा गुणनखंड नहीं हो सकता एक को छोड़ के। तो मेरे कहने का मतलब यह है कि जो P और Q हैं ये दोनों ही परिमेय संख्या बोल रहे हैं अगर, तो दोनों ही सह अभाज्य पूर्णांक होते हैं। ना P का कोई गुणनखंड हो सकता है, ना Q का कोई गुणनखंड हो सकता है। और अगर सवाल में कहीं पाया गया कि P का कोई गुणनखंड है, इसका मतलब है कि P और Q दोनों ही सह अभाज्य पूर्णांक नहीं है।
जब सह अभाज्य पूर्णांक नहीं है, इसका मतलब P और Q दोनों ही परिमेय संख्या नहीं है। याद रखना इस बात को। अगर P और Q, P और Q का कोई गुणनखंड निकल के आ जाए, समझ लो इस बात को अच्छे से, अगर P और Q इन दोनों में से किसी का भी अगर गुणनखंड सवाल से पता चले कि है इनका गुणनखंड, तो यार है इनका, तो ये समझ लेना कि वो सह अभाज्य पूर्णांक नहीं है, तो ये समझ लेना कि वो परिमेय संख्या नहीं हो सकते। जैसे कि मैं आपको समझा देता हूं, कोई भी परिमेय संख्या लिखी, जैसे दो बटे सात है, तो यहां पे दो एक सह अभाज्य पूर्णांक है, आप चेक करके देख लीजिए, दो का गुणनखंड सिर्फ दो ही होता है, सात का गुणनखंड सिर्फ सात ही होता है। हाँ, एक मान सकते हो, वो अलग बात है। तो संख्या स्वयं एक के अलावा कोई दूसरी पांच, तीन, चार ऐसा कोई अन्य संख्या गुणनखंड नहीं हो सकती, मतलब उसको तोड़ा नहीं जा सकता, और वही होंगे सह अभाज्य पूर्णांक, या दूसरी भाषा में जिनका HCF क्या हो, एक हो, वो कहलाते हैं सह अभाज्य पूर्णांक। तो P और Q जो हमने लिखा है कि P और Q सह अभाज्य पूर्णांक हैं, मुझे उम्मीद है कि उसका मतलब समझ में आ गया होगा। मतलब इनका कोई गुणनखंड नहीं है, ना P का गुणनखंड है ना Q का है। ये दोनों बटे के रूप में लिखे हैं। ये क्या बोल के लिखे हैं कि P कह रहा है कि मेरा कोई गुणनखंड नहीं है, Q कह रहा है मेरा भी कोई गुणनखंड नहीं है, मैं तो करणी तीन के बराबर में लिखूंगा। लेकिन अगर सवाल में पाया गया कि इनका कोई गुणनखंड है तो ये फॉल्ट यानी कि ये धोखेबाज निकलेंगे, और फिर इनको वो अपन परिमेय मानने से इनकार करेंगे अगर ऐसा कभी होता है तो। लेकिन अभी फिलहाल P और Q दोनों क्या है, सह अभाज्य पूर्णांक है। और साथ में अब समझ लो कि Q बराबर जीरो नहीं, इसका मतलब क्या है। देखो, अगर कोई परिमेय संख्या है तीन बटे पांच, तो इसमें P क्या है तीन और Q क्या है पांच। लेकिन अगर Q जीरो रख दे, तीन रहेगा और बटे में अगर Q का मान जीरो हो जाए तो ये पूरी संख्या को ही जीरो बना देगा। इसका मतलब Q जो है कभी जीरो नहीं होगा, अगर जीरो हो गया तो वो सब पूरा मान जीरो हो जाएगा। इसलिए Q बराबर नहीं है जीरो, मतलब Q जीरो नहीं हो सकता, कुछ ना कुछ होगा यहाँ पे जीरो के अलावा। तो ये भी समझ में आ गया। चलो आगे बढ़ते हैं। तो अभी जो सवाल में दिया गया था कि करणी तीन एक अपरिमेय संख्या है, हमने उसका अपोजिट माना कि करणी तीन क्या है, एक परिमेय संख्या है। ये जबरदस्ती माना है हमने विरोधोक्ति विधि से। अब जबरदस्ती है तो फिर PQ आ गया, और P और Q में हम क्या मान के चल रहे हैं कि P और Q दोनों के और कोई गुणनखंड नहीं है, सिर्फ अकेला P और Q ही है और कोई नहीं है, पांच तीन दो ऐसी कोई संख्या नहीं है, ये हमने माना।
अब इसके बाद हम यहां पे करेंगे Q का गुणा करणी तीन में, ठीक है। तो क्या आएगा, Q करणी तीन, Q तिर्यक गुणा इसे बोलते हैं, इसके बटे एक करके कर सकते हैं, इसका इसमें गुणा और इसका इसमें गुणा। तो Q का गुणा करणी तीन में किया तो Q करणी तीन आ गया, और P का गुणा एक में किया तो P आ गया। क्लियर हुआ कि नहीं? अब इसके बाद हम दोनों पक्षों का वर्ग करते हैं, तो लिखेंगे कि दोनों पक्षों का वर्ग करने पर, तो दोनों पे वर्ग ला जाएगा, मतलब Q करणी तीन पे भी हम वर्ग लगा लेंगे और P पे भी हम वर्ग लगा लेंगे। इसका परिणाम क्या होगा, दोनों तरफ वर्ग लगाने से Q पे भी वर्ग आ जाएगा और करणी तीन पे भी वर्ग आ जाएगा। अब ये समझो कि करणी तीन पे वर्ग आ रहा है, इसका परिणाम क्या होगा। करणी तीन को हम दो बार लिख सकते हैं, करणी तीन गुणित करणी तीन। इसका मतलब है कि करणी इकट्ठी भी लगा सकते हैं क्योंकि दोनों पे सेम करणी है तो तीन तीन अंदर हो जाएगा। इसका मतलब है कि तीन की जोड़ी बन के तीन बाहर आ गया। हमेशा के लिए याद रख लो क्या कि समान संख्या करणी में हो और उनका गुणा हो रहा हो तो वो संख्या बाहर निकल के आती है, जैसे ये आ रही है। मतलब करणी तीन का गुणा करणी तीन में करोगे तो तीन बाहर आएगा, करणी पांच का गुणा करणी पांच में करोगे तो पांच बाहर आएगा, करणी छह का गुणा करणी छह में करोगे तो छह बाहर आएगा। समझ गए हो ना पैटर्न? गणित में पैटर्न की बहुत भूमिका होती है, हर बार नियम लगाने की जरूरत नहीं है। पैटर्न समझो, करणी तीन गुणित करणी तीन, तीन बाहर, करणी पांच करणी पांच, पांच बाहर। यहां देखो करणी तीन का वर्ग है ना, क्यू का तो वर्ग हो गया, करणी तीन का वर्ग तो तीन आएगा बाहर, तो संख्या को आगे लिख लो, तो तीन क्यू वर्ग आ गया बराबर पी वर्ग। अब पता है यहां से एक बात पता चल रही है कि पी वर्ग के सामने क्या लिखा है, तीन। जैसे कहीं पे अगर बारह लिखा हो और बारह के सामने लिखा रहे लिखा रहे कि दो गुणित दो गुणित तीन, तो ये तो बारह के गुणनखंड हैं, तो हमने लिखे, तो बारह के गुणनखंड दो गुणित दो गुणित तीन है, तो बारह के सामने लिखे होंगे ना। इसी तरीके से पी वर्ग के सामने क्या लिखा है, तीन। इसका मतलब ये हुआ कि पी वर्ग का एक गुणनखंड क्या दिख रहा है, तीन। यहीं पे खेल हो गया, यहां पी ने झूठ बोला तो पी सह अभाज्य पूर्णांक बता रहा है अपने आप को, मतलब ये दूसरी भाषा में ये बोल रहा है कि मेरा कोई गुणनखंड नहीं है मेरे अलावा। लेकिन यहां पे तो ये पी वर्ग का गुणनखंड तीन दिख रहा है, तो अगर पी वर्ग का एक गुणनखंड तीन है तो गणित कहती है कि पी का भी एक गुणनखंड तीन होगा। समझ पा रहे हो ना? लेकिन यहां पे तो ये कह रहा है मैं तो सहअभाज्य पूर्णांक हूं, पी और साथ में क्यू भी बोल रहा है कि मैं भी सहअभाज्य पूर्णांक हूं, लेकिन यहां पे तो पकड़ गया ना। यहां पे पी वर्ग कह रहा है, पी वर्ग के सामने क्या दिख रहा है, तीन, तो गणित झूठ नहीं हो सकती।
P वर्ग के सामने क्या है? तीन। मतलब यहां पे हम लिखेंगे, क्या लिखेंगे कि यहां बहुत ध्यान से समझते जाना, पूरा समझ में आएगा। यहां P वर्ग का एक गुणनखंड तीन है। P वर्ग का एक गुणनखंड क्या दिख रहा है? बहुत ध्यान से बताओ, P वर्ग का एक गुणनखंड क्या दिख रहा है? तीन है। तो गणित कहती है कि जब किसी संख्या का वर्ग का वो गुणनखंड है तो उस संख्या का भी होगा। तो लिखेंगे तो P का भी एक गुणनखंड तीन होगा। तो P का भी एक गुणनखंड तीन होगा। तो अब यहां पे P पकड़ा गया। P ने यहां पे झूठ बोला कि P और Q सहअभाज्य पूर्णांक तो थे, तभी तो वो परिमेय संख्या है, लेकिन P का तो एक गुणनखंड यहां पे तीन निकल के आ गया। इसका मतलब है कि P सहअभाज्य पूर्णांक नहीं है। यहां पे हमने जो माना था वो हमारे ही खिलाफ हो गया है। अब देखो आगे, अब चलो फिर भी ठीक है, इसी स्टेटमेंट पे चलते हैं कि चलो P का अगर कोई गुणनखंड है तो उस जिस तरीके से बारह का अगर कोई गुणनखंड होता है दो, तो बारह का एक गुणनखंड है दो, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि दो अकेला ही बारह का गुणनखंड है, और भी संख्याएं होंगी। इन्हें हम m मान लेते हैं। क्या मान लेते हैं? M, कि एक तो दो है, उसके अलावा पता नहीं है कौन कौन। जैसे p वर्ग का एक गुणनखंड अगर पांच है या तीन है, जो इस सवाल में दिख रहा है कि p वर्ग का एक गुणनखंड तीन है, तो p का भी एक गुणनखंड तीन होगा, गणित कहती है। तो जब p का एक गुणनखंड तीन है तो p के अभाज्य गुणनखंड क्या होंगे? तीन, और इसके अलावा और भी कुछ होगा, क्योंकि इसमें तो एक ही पता चल रहा है, तो और भी कुछ होगा, उसे m मान लो। क्लियर, सीधी बात। जैसे अगर तुम्हें कोई बता दे कि बारह का एक गुणनखंड मुझे पता है कि दो होता है, तो बाकी के भी तो होते होंगे, सिर्फ तुम्हें तो एक पता है ना, तो बाकी के जितने भी होंगे वो पता ना हो तो उन्हें m मान लिया जाता है। तो यहां से हमें पता चला कि p वर्ग का एक गुणनखंड तीन है, तो गणित ने बता दिया कि तो p का भी एक गुणनखंड तीन होगा। तो फिर गुणनखंड वाली स्टोरी ने बता दिया कि जब p का कोई गुणनखंड तीन है तो p बराबर हम तीन लिख सकते हैं, और साथ में कुछ गुणा गुणा करके और भी गुणनखंड होंगे, उन्हें हम m मान सकते हैं। तो p की वैल्यू हमने निकाल दी कि p बराबर तीन m होगा और p सहअभाज्य पूर्णांक नहीं हो पाएगा, क्योंकि p तो यहां पे पकड़ गया है। अब पकड़ा है तो फिर उसने बताया कि मेरे गुणनखंड तीन m के रूप में हो सकते हैं। सवाल को डूब के समझ लो ये वाला, क्योंकि ये पहला सवाल है, इसके बाद के सारे सवाल बड़ी आसानी से कर पाओगे। तो p बराबर कितना हो गया? तीन m। P का मान इसको, इसको समीकरण एक बना के p का मान यहां पे रख दो तो q की पोल भी खुल जाएगी, कि q है कि नहीं सहअभाज्य पूर्णांक, ये भी पता चल जाएगा। देखो कैसे, p का मान समीकरण एक में रखने पर क्योंकि P पकड़ा गया तो वो Q को भी पकड़वा देगा। देखो कैसे, P का मान समीकरण एक में रखने पर, तो चलो भाई रख देते हैं पूरा समीकरण एक लिखो यहां से। पहले क्या लिखा है तीन, तो तीन लिख लिया। फिर क्या लिखा है क्यू स्क्वायर, तो क्यू स्क्वायर लिख लिया, बराबर पी वर्ग लिखा है ना, पी का मान तो तीन एम है, तो पी की जगह पे तीन एम रख दो, और पी का वर्ग है तो पी का मान तो तीन एम है लेकिन उस पर वर्ग है तो वर्ग भी लगा दो। इसको सॉल्व करो तो तीन क्यू स्क्वायर बराबर तीन का वर्ग नौ होता है और एम का वर्ग एम वर्ग होता है। तो तीन ये जो है तीन और ये बराबर बीच में है तो आमने सामने की संख्याएं कट जाएंगी, तो तीन तिरका नौ, तीन बार कटेगा तीन से नौ, तो क्यू वर्ग अकेला इस तरफ बचेगा और यहां बचेगा तीन एम स्क्वायर। देखो भाई यहां पे साफ साफ दिख रहा है कि क्यू वर्ग का एक गुणनखंड क्या है, तीन है, लेकिन यहां पे क्यू वर्ग क्या कह रहा था कि क्यू भी क्या है, सह अभाज्य पूर्णांक है, और सह अभाज्य पूर्णांक का मतलब होता है कि क्यू का कोई गुणनखंड नहीं है। लेकिन यहां पे क्या है ये सवाल में क्यू वर्ग का एक गुणनखंड है, तो गणित कहती है कि क्यू का भी होगा। तो यहां पे हम फिर से वही भाषा लिखेंगे इस तरीके की कि क्यू वर्ग का एक गुणनखंड तीन है तो गणित के अनुसार क्यू का भी एक गुणनखंड तीन होगा। यहां प्रॉब्लम आ गई, यहां ये प्रॉब्लम आ गई कि ना तो पी सच्चा है और ना ही क्यू सच्चा है, लेकिन इनकी गलती नहीं है, यहां पे गलती हमारी ही है। क्यों? अब आप कहोगे सर हमारी गलती कहां से आ गई? क्योंकि हमने माना ही जबरदस्ती उल्टा था। अब हमारी ही कल्पना जो हमने माना था कि विरोधोक्ति विधि से चलो करते हैं, करनी तीन तो पहले से ही अपरिमेय था, लेकिन हमने उसे जबरदस्ती परिमेय माना, तो बेचारे ये भी P और Q जो परिमेय कहलाते हैं उनका भी गुणनखंड निकलने लगा। इसका मतलब है कि जो हमने माना है वो सही नहीं माना है, हमारी कल्पना गलत है। क्योंकि ये स्टेटमेंट देखो आप, इस स्टेटमेंट से पता चलता है कि P का गुणनखंड तीन है, इसका मतलब P जो है सहअभाज्य पूर्णांक नहीं है। इसे मान लो कथन एक और इसे मान लो कथन दो, और कथन एक व दो से स्पष्ट है कि P बटे Q परिमेय संख्या नहीं है। कथन यहां पे हम लिखेंगे, थोड़ी सी भाषा है लेकिन नंबर अच्छे मिलेंगे। तो हमने लिखा कि कथन एक व दो से स्पष्ट है कि P और Q सह अभाज्य पूर्णांक नहीं है। जब सह अभाज्य नहीं है तो P बटे Q परिमेय संख्या नहीं है, P बटे Q परिमेय संख्या नहीं है। क्लियर यहां पे पता चल गया। तो जब P बटे Q परिमेय संख्या नहीं है, इसका मतलब उसके बराबर में जो लिखा है करणी तीन वो भी परिमेय संख्या नहीं है। तो लिखेंगे तब करणी तीन भी परिमेय संख्या नहीं है, परिमेय संख्या नहीं है, वो तो पहले से ही नहीं थी, वो तो हमने उल्टा मान लिया था। तो यहाँ पे सिद्ध हो गया कि करणी तीन भी परिमेय संख्या नहीं है। यही तो हमें प्रूफ करना था कि करणी तीन भी परिमेय संख्या नहीं है। जब नहीं है तो क्या है भाई, अपरिमेय है। तो लिखेंगे अतः हमारी कल्पना गलत है और करणी तीन एक अपरिमेय संख्या ही है। इस तरीके से सवाल को समझने के साथ, कॉन्सेप्ट के साथ हमने समझा। टाइम भले ही लगा है लेकिन सवाल को डूब के समझा है। जितने बच्चे अभी तक देख रहे हैं वो निश्चित ही गणित में रुचि, अपना इंटरेस्ट बढ़ा ही लेंगे, कुछ भी हो जाए। और कभी भी उनको अगर बदल के भी सवाल आता है तो उन सवालों को भी वो लगा पाएंगे। तो उम्मीद करता हूं कि उदाहरण पाँच को बहुत अच्छे से समझ पाए होंगे आप। अब नोट कर लो अच्छे से, क्योंकि नोट करना बहुत ज़रूरी। चलिए यहाँ से वीडियो को पॉज कर करके नोट कर लेना। इसके बाद यहाँ पे, इसके बाद यहाँ पे, इसके बाद यहाँ पे, ठीक है। समझ में आ गया हो तो कमेंट में अच्छे अच्छे कमेंट कर देना, ताकि बाकी बच्चों को भी पता चले कि वीडियो में कुछ दम है। साथ में ये भी आप बताना, अगर नहीं पसंद आया है तो वो भी बताना कि कहाँ दिक्कत हो गई, ठीक है। क्योंकि मुझ में भी कमजोरियाँ हो सकती है, हो सकता है कहीं मैं चूक कर गया हूँ, बट मैंने अपनी पूरी कोशिश की है आपको बहुत बेहतरीन समझाने की। मिलते हैं उदाहरण छः के साथ, आप नेक्स्ट वीडियो में ज़रूर मिलिएगा। Thank you.